क्या आप भी शाम के वक्त चाय के साथ कुछ नमकीन या बिस्किट या छोटी मोटी स्नैक्स खाना पसंद करते हैं? तो आज हम बनाने वाले हैं नमक पारे, वो भी गेहूँ के आटे और मूंग की दाल से। तो यहाँ मैंने दो डिफरेंट टाइप्स के नमक पारे बनाया है और ये हमारा बहुत ही, ये हमारा बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनकर तैयार होता है। तो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन मिले। तो हमने यहाँ पे एक कप मूंग की दाल को चार घंटा पहले भिगो कर रख दिया था। और अगर आपको इंस्टेंट बनाना है तो आप हल्का गुनगुना पानी में यहाँ पे एक घंटे के लिए इसे डाल देंगे तो ये बहुत जल्दी फूल जाता है। तो अब इसे हम दो तीन पानी में अच्छे से वॉश कर लेते हैं और इसे हम छान लेते हैं और अब इसे हम मिक्सर जार में डाल देते हैं। तो आपको अगर थोड़ा सा स्पाइसी और तीखे वाला नमक पारे खाना है तो आप इसके साथ क्या कीजिए, दो मिर्ची मिला कर के भी इसे पीस सकते हैं। तो मुझे बस नॉर्मली बनाना था तो मैंने बस पानी डालकर इसे दरदरा पीस लिया है, बस इस तरह से। और अब हम इसे एक बड़े बर्तन में निकाल लेते हैं ताकि हमें इसे मिक्स करने में आसानी होगा। तो अब हम इसे थोड़ी सी चटपटा और टेस्टी बनाने के लिए थोड़े से बेसिक सा मसाले मिलाएँगे। तो जिसके लिए हमने यहाँ पे आधा चम्मच हल्दी का पाउडर मिलाया है, आधा चम्मच हम जीरा मिलाएँगे, ये ऑप्शनल है, आप अगर चाहें तो मिला सकते हैं। उसी के साथ हमने आधा चम्मच यहाँ पे अजवाइन मिक्स किया है, अजवाइन भी आप डालिएगा, बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। और इसी के साथ हम यहाँ हमने आधा चम्मच कलौंजी, जिसे काला जीरा भी कहते हैं, उसे भी हमने डाला है। और हमने आधा चम्मच हींग डाला है। तो हींग आप डालिएगा, टेस्ट अच्छा आता है नमक पारे का। स्वाद अनुसार हम नमक डाल देते हैं। हमने यहाँ पे पिंच भर सोडा का इस्तेमाल किया है, आप अगर करना चाहें तो कर सकते हैं। और इसे भी हम मिलाकर हाथों की मदद से हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आप यहाँ पे कस्तूरी मेथी अगर इस्तेमाल करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो अब हम यहाँ पे एक कटोरी गेहूँ का आटा लिया है, जिसे हमें थोड़े-थोड़े मात्रा में डाल करके इसका एक सख्त डो तैयार करना है हमें। आप गेहूँ के आटे की जगह पे आप मैदा का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। अब हम इसमें एक बड़े चम्मच घी डाल देते हैं, क्योंकि हमें नमक पारे को बहुत ही क्रिस्पी खास्ता बनाना, जिसे मोयम कहते हैं, तो वो मोयम डाल देते हैं। आप अगर इसके जगह ऑयल का यूज़ करना चाहते हैं तो आप ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटी में हम पानी डालकर इसका एक सख्त डो तैयार कर लेंगे। ध्यान रखें कि हमें इसे सख्त ही सानना है, बस इस तरह से। तो अब हम इसे पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देते हैं ताकि हमारा, हमारा आटा थोड़ा सा फ्लफ़ी हो जाए। तब तक हम एक क्रीम तैयार कर लेते हैं, जिससे हमें इसे अच्छे से फोल्ड करने में मदद होती है। तो कटोरी ले लिया है, उसमें हम दो चम्मच मेल्ट किए हुए घी डाल देते हैं, आप इसकी जगह ऑयल भी डाल सकते हैं। और उसमें हमने एक बड़े चम्मच गेहूँ का आटा मिक्स कर दिया है। और इन दोनों को अच्छे से हम मिक्स करके ये हमारा मिक्सचर तैयार हो गया है। तो मैं आगे बताऊँगी कि इसका यूज़ कहाँ करना है। और यहाँ हमारा पाँच मिनट हो गया है और आटा भी थोड़ा सा हमारा सॉफ्ट फ्लफ़ी भी हो गया है। तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसका अब हम चलते हैं नमक पारे बनाने। सबसे पहले तो हमें यहाँ पे इसके पेड़े काट लेना है। जिस तरह से हम रोटी बनाते हैं उस तरह से हम इसके पेड़े को काट लेते हैं। और अब हम इसे बेल लेते हैं। तो हम थोड़े से आटा छिड़क लेंगे इसके ऊपर और इसे हम जिस तरह रोटी बनाते हैं बस उस तरह से रोटी से भी पतला हमें इसे बेल लेना है। और जो हमने यहाँ पे ऑयल और आटे का जो मिक्सचर तैयार किया था तो उसे हम इसके ऊपर अच्छे से लगा देते हैं और हम इसे फोल्ड कर लेंगे। तो मैं इसे इस तरह से फोल्ड कर लेती हूँ और इसके ऊपर भी हम इस मिक्सचर को लगाकर और इसे हम अच्छे से फोल्ड कर लेते हैं। और हम इसके ऊपर फिर से आटा छिड़क कर इसे हम फिर से बेल लेंगे। आप ये प्रोसेस जितनी बार करेंगे आपका नमक पारे का लेयर उतना ही बढ़िया बनेगा और उतना ही खास्ता क्रिस्पी बनेगा। तो यहाँ मैंने इसे दो बार इस तरह से कर लिया है और आपको जैसा शेप देना है आप वैसा दे सकते हैं। तो यहाँ मैंने दो तरह का नमक पारे बनाया है। तो एक मैंने लंबा बनाया है, इसे कट कर लेते हैं। ये थोड़ा सा हमारा मोटा होता है बट इसका लेयर बहुत ही अच्छे से हमारा बाद में जब हम इसे पकाएंगे तब इसका लेयर बहुत ही बढ़िया से निकलेगा। तो हम इसे उठा लेते हैं और अब हम चलते हैं दूसरी तरह का नमक पारे बनाने की ओर। तो यहाँ भी हम एक डो लेकर उसे रोटी की तरह बेल लेते हैं और एक कटोरी या आप इस तरह के ढक्कन से आप इस तरह से गोल गोल इसे कट कर लें और एक्स्ट्रा भाग को आप निकाल लें। और जितने भी आपके गोल किए हुए राउंड वाले पार्ट हैं आप उसके ऊपर आप इस मिक्सचर को लगा दें और इसे आप एक बार फोल्ड करके फिर से आप इसे इस तरह से लगा दें। और आप चाहे तो इसे थोड़ा बड़ा करना चाहते हैं तो आप इसे बेल सकते हैं। और ये हमारा दूसरे तरह का नमक पारे हो गया है। तो बाकी का भी मैंने इसी तरह से बना लिया है। तो अब हम चलते हैं इसे फ्राई करने की ओर।
तो हमने एक
कढ़ाई में ऑयल डालकर इसे गर्म होने के लिए रखा था और हमारा ऑयल मीडियम टेम्परेचर में है। तो आप देख सकते हो कि इसमें धीरे धीरे बबल आना स्टार्ट हो रहा है। तो हमें मीडियम फ्लेम पे ही पूरे के पूरे नमक पारे को बनाना है, जिससे ये क्रिस्पी और बहुत ही अंदर से हमारा पकेगा, कच्चा वाला टेस्ट नहीं आएगा। बीच बीच में आपको इसे चलाते रहना है ताकि हमारा नमक पारा ऐसा ना हो कि एक साइड पके दूसरे साइड ना पके। तो आप इसे थोड़े थोड़े पलटते भी रहिए ताकि दोनों साइड से हमारा ये क्रिस्पी हो। यहाँ इसका कलर भी चेंज होना शुरू हो गया है। तो मैं इसे और थोड़ा सा पका लेती हूँ। बस अब मैं इसे निकाल लेती हूँ।
तो आप छन्नी को थोड़े से इस तरह से करके रखें ताकि एक्स्ट्रा ऑयल आपका निकल जाए। निकाल लेते हैं और इसी तरह हम दूसरे वाले भी नमक पारे को हम फ्राई कर लेंगे। तो सेम प्रोसेस हमें इसमें भी करना है। गैस के फ्लेम को मीडियम ही रखना है ताकि हमारा नमक पारे अच्छे से फ्राई हो जाए। और इसे भी हम अलट पलट करके दोनों साइड से अच्छे से पका लेंगे। और यहाँ मेरा हो गया था नमक पारे तो मैंने इसे निकाल लिया है। तो चलते हैं, अब इसे हम सर्व करते हैं। तो ये हमारा आटे और मूंग की दाल का नमक पारा बनकर तैयार हो गया है। ये बहुत ही हेल्दी और हाइजीनिक है जो आप घर पे बना सकते हैं अच्छे से। आप इसकी आवाज़ सुनिए, है ना, बहुत ही क्रिस्पी बना है। तो है ना बहुत क्रिस्पी। तो मैं आपको यहाँ पे तोड़ कर दिखाती हूँ। मी मेरा नमक पारा बहुत ही बढ़िया बना था। तो आप घर पे गेहूं के आटे से इस तरह से परफेक्ट तरीके से नमक पारे बना सकते हैं।
और आपको ये मैदा और आटे में डिफरेंट ही नहीं पता चलेगा कि ये किस चीज़ का नमक पारे है। और आप इसे बच्चों को भी देंगे तो उन्हें बहुत बढ़िया लगेगा। तो आप इसे चाय के साथ सर्व करें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, share, comment करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए खाओ पियो मज़े करें। Bye bye.